नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अंकित बाजपेयी एक बार फिर से आपका अपने YouTube channel R Green Planet पर स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, जैसा कि ये वीडियो देखकर आप में से कई लोग समझ गए होंगे, जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे अपने गुलाब के पौधों के केयर के बारे में। जैसा कि विंटर सीजन है और आप लोगों में से कई लोगों को काफी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, जबकि आपके गुलाब की नर्सरी से लाए हुए पौधे खराब होने लगते हैं और ऐसे ही कुछ मेरे पौधों के साथ भी हो रहा है। तो मुझे लगा कि इसकी इंफॉर्मेशन आप सब लोगों के साथ शेयर करनी चाहिए, तो इसलिए मैंने पे ये जो भी आप अभी फंगल इन्फेक्शन देख रहे हैं, मैंने इनको थोड़ा सा बढ़ने दिया ताकि आपके साथ पूरी इंफॉर्मेशन शेयर की जा सके। तो दोस्तों, जैसा कि अब आप देख सकते हैं कि इस क्यारी में तीन चार मेरे गुलाब के पौधे लगे हुए हैं और इसके बगल में लगा हुआ है ये बैंगन का पौधा। और कई हद तक इस बैंगन की वजह से, क्योंकि आपको शायद नहीं पता होगा कि बैंगन में बहुत ज़्यादा पेस्टिसाइड डालने की जरूरत होती है, क्योंकि उसमें बहुत जल्दी कीड़े और फंगल इन्फेक्शन होते रहते हैं, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं मेरा ये रोज़ का प्लांट भी इन्फेक्टेड हो गया है। आप ये देख सकते हैं कि इसकी ये लीफ पे ये वाइट वाइट है और ये देखिए लीफ, इन पर भी ये वाइट वाइट सा सब आ गया है। जी हाँ दोस्तों, ये सिंबल है फंगल इन्फेक्शन का और इसके होने की वजह से कुछ आपके पौधे की ग्रोथ काफ़ी हद तक रुक जाती है और, और उनमें जो कलियां आती हैं उनका रेशियो भी कम हो जाता है, जैसा कि अब आप ये देख सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये एकदम न्यू ब्रांच ग्रो हो रही थी, लेकिन अभी काफ़ी कुछ सूखने लगी है। तो मुझे लगा कि अब सही टाइम है मैं इसकी एक डिटेल्ड वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करूं। तो दोस्तों, इसको सेव करने का दो तरीका है। पहला तो ये तरीका है कि अगर आपके गुलाब के पौधे किसी पॉट में है तो आप पॉट को ट्रांसप्लांट करें, जैसा कि मैं आपको अभी चलिए दिखाता हूं। तो जैसा कि आप ये देख सकते हैं कि ये मेरा देसी गुलाब का एक पौधा है, तो इसमें भी वही सेम प्रॉब्लम हो गई थी। तो मैंने इसकी पूरी प्रूनिंग कर दी और पॉट को शिफ्ट कर दिया, नए पॉट में मैंने इसको ट्रांसप्लांट कर दिया और पूरी प्रूनिंग करी थी। सिर्फ और सिर्फ केवल आप देख सकते हैं कि बस एक मैंने ये ब्रांच छोड़ी हुई थी और अभी भी आप देख सकते हैं कि इस पे फंगल इन्फेक्शन साफ आपको देखने को मिल सकता है। तो मैंने बस एक यही ब्रांच को छोड़ के बाकी पूरी ब्रांच की प्रूनिंग कर दी थी और अब आप नीचे का मेरा पूरा पौधा देख सकते हैं कि कितने अच्छे से वेल ग्रो हो रहा है। काफी न्यूली बड आ चुके हैं और अब ये अच्छे से ग्रो होगा और इसमें जो भी फंगल इन्फेक्शन था वो ऑलमोस्ट जा चुका है। तो ये बहुत ही इजी और सेफ मेथड है। लेकिन अगर आप अपने पौधे की प्रूनिंग नहीं करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि मेन सीजन में उसमें फूल आए, तो एक सेकेंड मेथड भी है जो कि मैं अभी आपके साथ शेयर करता हूं। तो दोस्तों, इस फंगल इन्फेक्शन को रिमूव करने के लिए मार्केट में वैसे कई तरीके के और भी पेस्टिसाइड अवेलेबल हैं, लेकिन मैं आपको वो सजेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि वो काफ़ी स्ट्रांग होते हैं, तो उसकी वजह से आपके पौधे बर्न भी हो जाते हैं कई टाइम और ऑलमोस्ट एक डेढ़ महीना ले लेता है रिकवरी होने में। तो एक मैं बहुत आसान सा तरीका आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, तो चलिए जानते हैं कि क्या है वो मेथड। तरह तरह के।
तो दोस्तों आपको लेना है एक लीटर पानी और उसमें मार्केट में आपको कई अलग अलग नाम से FUNGICIDE मिल जाएंगे, तो ये नाम है, आप ये FUNGICIDE ले लें मार्केट में जाके, या इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगा, तो आप उस लिंक पे क्लिक करके उसको भी ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। तो आपको एक लीटर पानी में इनिशियली आपको दो से तीन ग्राम ये FUNGICIDE लेना है और इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा शैम्पू और इसके बाद हम इसको अच्छे से डाइल्यूट कर लेंगे पानी के साथ। उसके बाद दोस्तों जो भी ये अफेक्टेड एरिया है इसको आपको अच्छे से इस लिक्विड से धुलना है और उसके बाद हर चार से पाँच दिन के बाद आपको एक लीटर पानी में एक ग्राम ये FUNGICIDE ऐड करना है और ऐसा अगले एक महीने तक कंटिन्यू करते रहना है जब तक कि आपका ये पौधा पूरी तरीके से हेल्दी ना हो जाए। और सिर्फ खाली लीव ही धोने की ज़रूरत नहीं है, लीव के साथ जो भी आपके प्लांट की ये स्टेम है इस पे भी आपको अच्छे से स्प्रे कर देना है ताकि आपके पौधे का पूरी तरीके से फंगल इन्फेक्शन ख़त्म हो सके। तो दोस्तों अभी ये इवनिंग का टाइम है और जब भी आप ये स्प्रे करें तो लेट इवनिंग में करें, धूप ख़त्म होने के बाद ये स्प्रे करें। और अभी मैं इसको स्प्रे करके ऐसे ही छोड़ दूंगा और, और मॉर्निंग में हम इसमें नॉर्मल पानी से पूरे पौधे को धुल देंगे और सेम यही प्रोसेस हम हर तीन से चार दिन के बाद अप्लाई करेंगे जब तक कि हमारे ये पौधे ऑलमोस्ट पूरी तरीके से हेल्दी नहीं हो जाते हैं। तो अब मिलते हैं कुछ दिन के बाद और देखते हैं कि क्या है इसका आगे का अपडेट। तो दोस्तों ये तीन दिन के बाद का अपडेट है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि जो मैंने ये FUNGICIDE स्प्रे किया था इन गुलाब के पौधों पर तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिला है मुझको और ये तीन दिन के बाद ही इसकी लीफ काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव हुई है और जो फंगल इन्फेक्शन दिख रहा था वो काफ़ी कुछ जा चुका है। और जो अभी भी आपको ये लीफ पे ये वाइट वाइट दिख रहा है, ये एक्चुअली जो हमने FUNGICIDE पाउडर यूज़ किया था ये वो ही अभी चिपका हुआ है। तो चलिए अब चलते हैं हम आगे अपने दूसरे पौधों की तरफ भी और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं जो अभी आपको इन लीफ पे वाइट वाइट दिख रहा है, ये देख सकते हैं, ये जो आपको ये वाइट वाइट दिख रहा है ये सब अभी वही FUNGICIDE पाउडर है जो कि हमने पानी में ऐड करके स्प्रे किया था। तो अभी भी ये लीफ के साथ चिपका हुआ है, ये अच्छी बात है। और इसी तरीके से आप तीन तीन दिन पे एटलीस्ट तीन से चार बार अपने पौधों पे स्प्रे करें, इससे आपके गुलाब के पौधे हेल्दी होंगे और जो भी इस पे फंगल इन्फेक्शन हुआ है वो हो जाएगा दूर। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आपको ये मेरी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। तो आप में से जो भी पहली बार मेरा ये चैनल देख रहा है तो प्लीज रेड कलर वाले सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिए और मेरे वीडियो को सबसे पहले अपडेट पाने के लिए बेल वाले बटन पर क्लिक करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको इस वीडियो में सबसे अच्छी चीज क्या लगी। तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो।
हमारा अपना चैनल आर Green Planet. फिर मिलूंगा आपको अगले नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।